जनपत के इंट निर्माता समिती की बैठक आज अस्थानिय होटर में संपन हुई जिसकी अधक्षता स्री मनी राम बर्मा ने की इस दोराल उतर प्रदेश इंट निर्माता समिती की अधक्षत अतुल कुमार सिंग ने कहा कि केवल इट भटो पर ही जिसकी की कर को बेताहासा ब्रदी कर दी गई है जो जिसकी की दर पहले एक परसंट शमधान योजना थी उसे बढ़ाकर शे परसंट जो पांच परसंट रे आठ हजार से लेकर दस हजार परती मैचिक टर्ण में था वह कईला विस हजार से 27 जार परती मैचिक टर्ण हो गया है जिसके फल सरूप इटो के लागत मुल्यों में काफी बढ़ोतरी हो गई है इसके विरोध में देश के परतेक जीलों ने जीला मुख्याले से लेकर धर्ना प्रदोशन किया पंदू इसका सरकार पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा जिससे बिवा सोकर अखिल भारतिय इट उंग टैल सुनिर्वाता महासंग नई दिली के दोरा दिनांग 2322 को नई दिली में हुई बैठक में देश के संपूर इट भटों के लिए हर्ताल की शुक्ला जितंदर प्रताप शिंग, कुलदीब सिंग, जगदीश शिंग, सुरेश कुमार, काली, प्रेम प्रकास सर्मा बवलू सिंग, संजे सिंग, चंद्रभान मौर्या, सुनिल तिवारी, अदिल भाई, प्यूस, इट भाठा लोग मौजूद रहे अता समित की बैठा कभी दिल्ली के अंदर संपन ही, जिसमें इट भठों के ऊपर जी एस्की की भी अतहासा बिर्धी, और कोईले की, 10 अजार का कोईला 26 अजार उपए में विका है इस सर्म, और कोईले के इस ट्रेड में कुछ ऐसे माफिया लगे हैं, कि जिनको सरकार निय करना चाहे तो कर सकती है, लेकिन कर नहीं पाई, जिसकी वज़े से जो है, हमारे लागत मूल में बेतहासा बिर्धी हो गई, और इस बिर्धी के कारण, तमाम लोग हमारे इस नार भठे चला नहीं पाए, और चला रहे थे तो बीच में उन्हें बंद करना पड़ा, ऐसी इ परसेंट का जो आपने बारा परसेंट की दरों में परिवर्तन किया है, इसको पूर्वत कीजिए, नहीं तो ये कुठी रुद्योग के उपर एक बड़ा ही, ऐसा आपने ब्रमास चरा दिया है कि ये रुद्योग बचेगा नहीं, हमने धरना प्रदर्शन करने से लेकर प् करके भी हमने दिया था और सारी इस्तिती रखी थी, लेकिन सरकार ने अभी इस पर कोई उच्छित नेरे नहीं किया, और इसी कारण से जो है, आज की इस्तिती में हम लोग इस कारोबार के संचालन में अपनी कोष्मत पा रहे हैं, क्योंकि जो लागत हमारी है, उससे नीच यह नेरे लेना पड़ा जो है भारी मन से, कि अगले सीजन में जब तक हमारी समस्याओं का समाधान नहीं हो जाएगा, तब तक हम भठे चला पाने में अपने कोष्मत पा रहे हैं, हमने अगले सीजन के लिए अपने भठे बंद कर दिये हैं, और सरकार के साथ हम वारता के क में हैं, मानसून सत्र में हमारी जो एक कोर टीम बनाई है, जिसमें हम सांसदों से मिल करके, मंत्रियों से मिल करके, और उन से अपनी वेदना, अपनी पीड़ा फिर कहेंगे, और जब तक समाधान नहीं होता है, तब तक हम भठे चला पाने में अपने कोष्मत पा रहे हैं, अपने में अपने में हमारी कई चकर की बात हुई थी, मुखमंत्री जी के निर्देश पर भी जो है, एक हमारी बैटा कोई, और ये हुआ था, कि आपके उस पर कोई साहन भूत पूरत विचार करके, कोई निर्णे लिया जाएगा, कि निर्णे की प्रतिया इतनी धीमी है, कि पुरा सीजन भी तो.